नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अंकित और मैं अपने चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग टेक्सचर्ड पेपर के ऊपर जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने केवल आइज़ को फिनिश किया था और चारकोल्स को यूज़ करके, खासकर Willow charcoal से बेस को क्रिएट करके उसके बाद हम फर्दर लेयर्स को ड्रॉ कर रहे थे, उसी की सेकंड एपिसोड में है और यहाँ पे ही मैं इसको फाइनल करूँगा फ्रेंड्स। तो देखिए, first of all I am just getting some outlines for nose and उसके बाद मैं लिप्स में भी ऐसे ही आउटलाइंस को फाइंड आउट करूँगा। और यहाँ हम Willow charcoal को यूज़ कर रहे हैं for getting the base layer. तो जैसा मैंने ऑलरेडी बताया भी हुआ है पिछले वीडियोस में, जिन्होंने देखा होगा उनको डेफिनेटली पता होगा कि Willow चारकोल्स में हम जब भी ड्रॉ करते हैं तो हमारा पर्पस यही होता है कि हम पहले बेस को क्रिएट करते हैं, एक बैकग्राउंड टाइप का क्रिएट करते हैं ड्राइंग के पीछे सबसे पहली लेयर को, और उसके बाद फिर हम उस पर फर्दर फाइनलाइज करते हैं वैल्यूज़ को, चाहे फिर वो हम चारकोल पेंसिल्स यूज़ करें। तो हमारा काम ईज़ हो जाता है इससे और हमें आप आसानी से रिजल्ट्स को ला सकते हैं। और यहाँ हमारा जो पर्पस है फ्रेंड्स, क्योंकि जब हम बिल्कुल टेक्सचर्ड पेपर है, ये हाईली हैवी textured paper जिसको मैं बोलूँ वो ये है जो आप देख भी पा रहे होंगे, जिसके छोटे छोटे टेक्सचर्ड हैं वो इतने ईजिली भर नहीं रहे हैं। जैसे कि नॉर्मली जब हम किसी और पेपर पे ड्रॉ करते हैं, इस ब्रिस्टल पेपर वगैरह पे, तो ये ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा ही स्मूथ होता है, तो वहाँ तो बहुत आसानी के साथ हम उसमें फिल्ड अप कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे वो जो जो वॉइड्स हैं उनके बीच में उनको फिल्ड अप करना इट्स नॉट दैट ईजी. और टेक्सचर्ड के साथ जब भी हम ड्रॉ करते हैं तो मैंने जैसे आपको पहले भी बताया था पिछले वीडियो में कि अक्सर आर्टिस्ट बचते हैं इस तरीके के हैवी textured paper पे ड्रॉ करने से, क्योंकि इसमें एक तो स्किल्स भी बहुत ज़्यादा चाहिए होती हैं, दूसरा कि चैलेंज बहुत बड़ा होता है, क्योंकि इस पर इतने स्मूथ रिजल्ट्स ले आ पाना या फिर कोई फिगर क्रिएट कर पाना, चाहे फेस हो चाहे कुछ भी हो, वो इतना आसान नहीं होता compare to other smooth papers या फिर नॉर्मल कार्ट्रिज पेपर पे जो मीडियम टेक्सचर्ड पेपर होते हैं उसको अगर कंपेयर करूँ मैं इससे तो। और ये एक बहुत अच्छी कंपनी का टेक्सचर्ड पेपर है। हालांकि उन्होंने अभी मेरे को आ, कुछ ही इसके सैम्पल्स भेजे थे तो मैं उसको ट्राई कर रहा हूँ फ्रेंड्स। जैसे ही मुझे ये अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं तो मैं इसको भी शोकेस करूँगा आपके आगे कि किस टाइप के टेक्सचर्ड पेपर हैं। ये आप ऐसे समझ लीजिए कि इसमें इतना टेक्सचर है जैसे कि आप कोई कैनवस बोर्ड देखते हैं तो कैनवस के ऊपर जिस तरीके के टेक्सचर्ड होते हैं क्रॉस क्रॉस जैसे, उसी टाइप के टेक्सचर्ड हैं जो यहाँ पे आपको नज़र भी आ रहे होंगे। अगर आप थोड़ा सा पास से इसको देखने की कोशिश करें तो आपको स्पॉट स्पॉट नज़र आ रहे होंगे वाइट वाइट से, जो कि जैसे कि कार्डबोर्ड वगैरह पे होते हैं उस टाइप के टेक्सचर, या कॉटन के ऊपर या कैनवस के ऊपर जैसे नज़र आते हैं उस टाइप के टेक्सचर्ड हैं। तो डेफिनेटली एक चैलेंज है फ्रेंड्स, और कितने हद तक हम रिजल्ट्स पे पहुंचते हैं वो भी देखेंगे, क्योंकि मैं चारकोल्स यूज़ कर रहा हूं तो मैंने एज सच कोई आउटलाइंस वगैरह के बारे में नहीं सोचा है। मैं बस केवल डार्कनेस और लाइट वैल्यूज़ को लेकर, जैसे हम बाय वॉल्यूम ड्रॉ करते हैं, आइडेंटिफाइंग द वॉल्यूम्स कि कहाँ पे डार्क वैल्यूज़ हैं, उसी तरह से चल रहा हूँ और पेंसिल मेजरमेंट ही मेथड को यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे।
अगर जिन जिनको भी पेंसिल मेजरमेंट फ्रेंड सीखना है, मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस डाले हुए हैं मेरे चैनल पे, ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, तो you can go and watch the outline tutorial method as well on my channel. और उसके बाद फिर आप इसको देखेंगे तो आपको you will definitely get benefited with that. Also you can get my own drawing, मेरी इसी ड्राइंग को आप ले सकते हैं, मैं इंस्टाग्राम पे भी अपलोड कर देता हूँ, वहाँ से लेकर के you can draw your own drawing using my drawing. So उसमें कुछ ऐसा भी कुछ भी नहीं है कि जो कि कॉपीराइट वाला कोई इशू हो। सो यू कैन ड्रॉ, और आप ड्रॉ करके मुझे भेज सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा अगर आप कुछ ट्राई करते हैं ऐसा तो। और जितने ज़्यादा मैसेजेस आते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के, उससे मैं बहुत ज़्यादा ओवरवेलम फील करता हूँ अपने आप को, और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि आप लोग इतना ज़्यादा इंस्पायर होते हैं जो भी मैं एफर्ट करता हूँ अपने। हालांकि मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको ट्यूटोरियल्स बताया जाए रादर देन स्पीड ड्राइंग या टाइम लैप्स ड्रॉ करके मैं अपनी केवल आर्ट को शोकेस करूँ आपके आगे। उससे पर्पस सॉल्व नहीं होता फ्रेंड्स, उससे बस ये रहता है कि आप अपने आर्ट को शोकेस कर रहे होते हो। यहाँ पे चैनल का पर्पस फ्रेंड्स केवल यही है कि हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सिखा सकें, और इसको कुछ लोग पॉजिटिवली लेते हैं तो कुछ लोगों को नेगेटिव भी लगता होगा ये कि ये क्यों बता रहे हैं इतनी सारी ट्रिक्स को। कुछ लोग ये भी सोचते हैं, कुछ आर्टिस्ट ही मुझे आके बोलते हैं कि आप ये सारे ट्रिक्स को क्यों बता रहे हो, लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता है ज़्यादा फ्रेंड्स, क्योंकि पर्पस ही यही है चैनल का। और मैंने फर्स्ट डे से भी यही बोला है कि मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया में खासकर, इसलिए मैं हिंदी लैंग्वेज को ज़्यादा यूज़ करता हूँ, कि आर्टिस्ट को प्रमोट करा जाए और जो यंग आर्टिस्ट हैं जो सीखना चाहते हैं उनको आर्ट इजी मीडियम में सिखाई जा सके, समझाई जा सके, और वो प्रमोट हों, वो आगे बढ़ें, उनको इंकरेजमेंट मिले एक, और वो एक अच्छे लेवल पे जाके आर्टिस्ट बन पाएँ। अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं इरेजर पेंसिल को यूज़ करके हाईलाइट्स को आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। अब जो मैंने पहले जो काम किया था वो एक अंडर पेंटिंग के तौर पे काम करेगा मेरे लिए, और उसके ऊपर मुझे आ, जो आउटलाइंस है, जो कि अब जो फर्म आउटलाइंस होंगी वो क्रिएट करनी होंगी। तो अब यहाँ पे हम ये नहीं करते कर सकते कि हम थोड़ा सा कम ज़्यादा कर दें। अब यहाँ पे जो वैल्यूज़ होंगी वो बिल्कुल फर्म होने वाली हैं, तो उसमें बहुत सावधानी रखनी है। और देखिए जिस तरीके से मैं इरेजर पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहें तो नीडेबल इरेजर भी यूज़ कर सकते हैं या कोई भी नॉर्मल इरेजर यूज़ कर सकते हैं। आपको उसको बस छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है और उसको आप बड़ी आसानी के साथ, हम जब फ्रेंड्स ये नहीं ख़रीदते थे, अब तो ये आने लगा है तो बहुत ज़्यादा ईजिली अवेलेबल है मार्केट में इरेजर पेंसिल, तो हम भी वही करते थे कि इरेज़र को कट कर लेते थे छोटे-छोटे पीसेस में और उसको एज अ इरेजर पेंसिल के तौर पर यूज़ करते थे कुछ स्मॉल और सोफिस्टिकेटेड प्लेसेस के लिए।
देखिए मैं अब क्या कर रहा हूँ, वैल्यूज़ को और ज़्यादा क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि कहाँ पे मेरी कौन सी वैल्यू होनी चाहिए। और ये सब करने में जैसे मैं एडेड इरेजर को भी यूज़ कर रहा हूँ और साथ के साथ पेंसिल इरेजर को भी यूज़ कर रहा हूँ। तो अगेन इसमें फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि इसमें ऐसा नहीं होता कि आपकी आउटलाइंस हमेशा फर्म होंगी, कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपकी आउटलाइंस जो आप शुरुआत में ड्रॉ कर रहे हैं वही रहने वाली हैं। इसमें कंटिन्यू होती रहती हैं आउटलाइंस और जो भी आपका पोर्ट्रेट है उसके एंड तक जा कर के आप उस रिजल्ट पे पहुंच पाते हैं कि ये आउटलाइंस मेरी फर्म है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं अब फिर जो कि चारकोल पेंसिल है जो सॉफ्ट वाली है, जो सबसे हाईएस्ट ग्रेड की होती है, यहाँ मैं जनरल्स की यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई भी नॉर्मल चारकोल पेंसिल यूज़ कर सकते हैं। मैंने कैमलिन को यूज़ करके भी बहुत कुछ ड्रॉ किया हुआ है ऑलरेडी चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो मतलब उसका नहीं है कि चारकोल पेंसिल यूज़ करें, पर्पज़ तो ये है कि आपको सीखना है और सीख करके आप कैसे ड्रॉ करेंगे आगे चल के। और इसमें देखिए फ्रेंड्स, हाथ बहुत ज़्यादा गंदे होते हैं जब भी आप ड्रॉ करते हैं चारकोल्स में, तो पूरे के पूरे आपके हाथ बहुत ज़्यादा डर्टी हो जाते हैं। तो वो तो खैर है ही, एक थोड़ा सा चारकोल्स के साथ हमेशा ही रहता है, आप लोग समझ पा रहे होंगे जो मैं बताना चाह रहा हूँ। और यहाँ देखिए मैं कोई भी एक नॉर्मल पेंसिल को यूज़ भी कर रहा हूँ साथ में कुछ कुछ जगहों पे हाईलाइट्स को क्रिएट करने के लिए। हालांकि इन दोनों को मिक्स करना इट्स नॉट दैट ईजी, लेकिन ये मैनेज हो जाता है समहाउ जब आप लेयर पे चढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा सा। और यहाँ पे मैं वाटर कलर ब्रश भी यूज़ कर रहा हूँ, जो कि ब्लेंडिंग ब्रश है, जो एक्चुअली एक मेकअप ब्रश है, उसको भी यूज़ कर रहा हूँ कुछ कुछ जगहों को ब्लेंड करने के लिए। तो जैसे बैकग्राउंड वगैरह है उसमें आप बहुत आसानी के साथ उसको कर सकते हैं यूज़। और देखिए आप धीरे धीरे शेप में आने लगी हैं चीज़ें। और तो ये इसी तरीके से है फ्रेंड्स, बिल्कुल आप शुरुआत में तो आपको बिल्कुल ही ऐसा लगेगा कि वेग जा रहा है, कुछ और ही बना रहे हैं, ये ये बनने वाला है नहीं। लेकिन जब आप रिजल्ट्स पे पहुंचते जाते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं, तो आपको ये रिजल्ट्स क्लियरली निकल के आने लगते हैं। इसीलिए बहुत ज़्यादा बिगनर आर्टिस्ट या एमेच्योर आर्टिस्ट इस तरह के टेक्निक्स को ट्राई नहीं करते, इनसे बचते रहते हैं, वो ग्रिड मेथड वगैरह या फिर ट्रेसिंग में ही बिलीव करते हैं। लेकिन आप इस पर ट्राई करेंगे फ्रेंड्स तो आपको समझ में आएगा कि कितना अच्छा मेथड है ये। देखिए इसी तरीके से मैंने ओवर द हेड भी मैंने डिसाइड किया कि कहाँ पे मेरा हेड आएगा। उसके बाद मैं Willow charcoal यूज़ करके एक ग्रे लेयर को ऑप्ट कर लिया। तो ये देखिए कितनी ईजिली यहाँ काम हो गया, मैंने बिल्कुल ग्रे लेयर को ऑप्ट कर लिया। अब जो वैल्यूज़ डार्कर हैं उस पर मैं आगे और वैल्यूज़ को बढ़ाता जाऊँगा, Willow charcoal ही यूज़ करूँगा और साथ में कुछ चारकोल पेंसिल्स को भी यूज़ करूँगा, क्योंकि आइडेंटिफाई करना है कुछ डार्कर वैल्यूज़ को। अब यहाँ पे फिर मैं वही इरेजर पेंसिल यूज़ करके जो वाइट लाइंस हैं उनको आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। ब्लैक कलर के ऊपर जो वाइट लाइंस हैं उनको आप ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं चारकोल्स में खासकर।
तो फ्रेंड्स, जब भी आप चारकोल्स में ड्रॉ करते हैं तो आप ये मान के चलिएगा कि शुरुआत में आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे, लेकिन जब आप पोर्ट्रेट के एंड तक जाने लगते हैं तब आपको थोड़े-थोड़े रिजल्ट्स निकल के आने लगते हैं, उसमें दिखाई देने लगते हैं। तो कभी भी ऐसा मत सोचिएगा फ्रेंड्स कि आपके जो आउटलाइंस हैं शुरुआत में वो सही नहीं जा रही तो आप उसको वहीं छोड़ दें। आप ट्राई कीजिएगा, एंड तक जाने की कोशिश कीजिएगा और आप बिलीव करेंगे, देखेंगे, खुद से रियलाइज़ करेंगे इस चीज़ को कि आपको रिजल्ट्स बाद में मिलने लगे हैं, चेंजेस होकर के भी आप रिजल्ट्स पे पहुंच जाते हैं फ्रेंड्स। और जैसे मैंने देखिए इस स्पेक्टिकल्स को ड्रॉ किया, बिल्कुल एक इरेजर पेंसिल यूज़ करके उसको घुमा दिया और स्पेक्टिकल्स भी ड्रॉ हो गए, जो आउटलाइंस है स्पेक्टिकल्स की। तो खैर वो तो इतना इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, लेकिन डेफिनेटली आप उसको कर सकते हैं। कितना आसान है, मतलब ये सब चीज़ें आपको बनाती हैं। अब यहाँ देखिए मैं कंप्रेस चारकोल यूज़ कर रहा हूँ और उसमें कुछ जो डार्केस्ट वैल्यूज़ हैं उनको थोड़ा-थोड़ा टच करने की कोशिश कर रहा हूँ और जो बैकग्राउंड है उसको भी मैं साइमल्टेनियसली थोड़ा सा क्रिएट कर दे रहा हूँ ताकि उससे ज़्यादा और अच्छे इफेक्ट आने लगते हैं ड्राइंग के ऊपर आपके। तो खैर वो तो एक आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट चीज़ है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये था कि जिस तरह से मैंने ड्रॉ किया वो आपने देखा होगा। मैंने कोई भी मेजरमेंट और नहीं किए हैं, बस केवल अपने पेंसिल को और Willow charcoal को ही यूज़ किया है। पेंसिल मेजरमेंट टेक्निक को यूज़ करके आउटलाइंस को ड्रॉ करने की कोशिश की है, लाइट और डार्कर वैल्यूज़ के साथ प्ले करके पोर्ट्रेट को कंप्लीट किया। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा और टेक्सचर्ड पेपर पे आपको ये ड्राइंग पसंद आई होगी और पूरा विश्वास है कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा फ्रेंड्स। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा friends. Thank you friends, thank you once again.